कर्नाटक चुनाव के नतीजों ने एक बार फिर राजनीतिक हलकों में घमासान मचा दिया है। भाजपा को सबसे बड़ा दल होने के बावजूद दूसरे नंबर पर रही कांग्रेस ने तेजी से फैसला लेकर जेडीएस को समर्थन दे दिया है। जेडीएस नेता एचडी कुमार स्वामी ने कांग्रेस के ऑफर को स्वीकार कर सरकार बनाने का दावा पेश कर दिया। हालांकि बाद में भाजपा ने भी सबसे बड़ा दल होने के कारण सरकार बनाने की पेशकश की है। कर्नाटक चुनाव में भाजपा भले ही सबसे बड़ा दल के रूप में उभरी हो, लेकिन सरकार बनाने में उसे पसीने आ रहे हैं, क्योंकि राज्यपाल के सामने सबसे पहले जेडीएस ने दावा पेश किया है। जेडीएस को कांग्रेस का समर्थन मिलने से उसकी सरकार बनाने की राह आसान हो गई है। हालांकि भाजपा दावा कर रही है कि सबसे बड़ा दल होने के कारण उसे सरकार बनाने का मौका मिलना चाहिए। कांग्रेस ने सुप्रीम कोर्ट के उस फैसले का हवाला दिया है जिसमें गोवा में सरकार बनाते समय सबसे बड़े दल के लिए सरकार बनाना जरूरी नहीं था। कांग्रेस का मानना है कि सुप्रीम कोर्ट के इस फैसले के खिलाफ राज्यपाल नहीं जा सकते हैं। जेडीएस और कांग्रेस दोनों की सीटें मिलकर बहुमत के पार हैं। सरकार बनाने के अटकलों के दौरान विधायक की खरीद फरोख्त के भी समाचार मिले हैं। भाजपा, जेडीएस और कांग्रेस के विधायकों को मंत्री पद का लालच देकर तोड़ने के प्रयास कर सकती है।